जहीं दोस्तों स्वागत थे आपका और एक ने वीडियो में और एक ने टोपिक के साथ में उड़कर देवू मैं हूँ राजेश फ्रेंड साज का जो वीडियो है जिसका टाइटल है पाकिस्तन मीडिया क्राइंगे स्चाइना बेंबुजल लेकिन यह रिपोर्ट देखने के बाद न्यूस देखने के बाद यह पाकिस्तान में कुछ मनलब इदर उदर कुछ हुआ नहीं है बादर हुस कंट्री में हुआ है ना बागे कर दो देखने लगे तो लाइक शेर जरू से करते जेगा और चैनल पर पहली बारे हो सब्सक्राइब करते हैं चीनी हकूमत जो है वो मुसाजिद खतम करने में मसरूफ है यह हमें राइट्स वाच ने एक रिपोर्ट जारी की है और इसलाम और इसलामिक प्रैक्टिस और मस्जिदों को खतम किया जा रहा है पाकिस्तान जो चीन का पिटू बना बैठा है गुलाम बना बैठा है बड़ी बड़ी बाते करता है इसलाम की मुसल्मानों की इन तस्वीरों पर क्यों घिक्की बांठ कर बैड़ जाता है गर में माता जी पीता जी सारा दिन जहाद की तालीम देते हैं वीकेंड पे मस्जद में भेदिया जाता है रोव मस्जद में बैठावा मौलवी हाई स्कूल भी नहीं होता है वो फिर आगे जहाद का टिका लगाता है चले फिर यह हमारी बदनसीबी है क्या इसका हो सकता और अगर ये काम भारत में, अमरीका में, बरतानिया में, या यॉरप में हो रहा होता, तो इस वकत आलम इसलाम के अंदर ये हो रहा होता, जनाब पता नहीं इसलाम को खतम किया जा रहा है, लेकिन क्योंके चीन में हो रहा है मुसल्मान खमोश है ये मुसल्मान दुनिया के डबल स्टैंडर्ड है आखर मुसल्मानों के खत्रे की ये जो इंटरनाशनल राजनी नीती है वो सिर्फ भारत और मोदी तक ही क्यों सीमित रखने के पीछे ये लोग काम कर रहे है ये है कि ये चीज़े मैं आपकी मानता हूँ कि उन्होंने हम से मूँ मोड़ा है और वो पिंजाबी में साटे कैन देने ना उन्ठाले अनल यारी लाइए तबुग उच्छे रखने पैन देने इननों उन्ठाले अनल यारी पसान दाई ये देना ने सारा कल्चिर अडाप्ट कर लिया ये बड़ी सोसना कर लिया आपको खमोशी कहां से नजर आएगी आलमे इसलाम से ये इरान होता पाकिस्तान होता कोई भी मुलक होता अगर ये काम अमरीका में हो रहा होता तो आप देख लेते कि ये क्रैसिस बैदा हो जाना था लेकर क्योंको चीन में हो रहा है और आगा खैरा कोई मसला ने चीनी साड़ परान है क्योंकि हमने उनसे करजे लिये हो है जिस मुलक से करजे ले ले हैं उस मुलक से कहें खमोशन है मस्जदे बंद की जा रही है डिमॉलिश की जा रही है और मस्जदों को कनवर्ड किया जा रहा है जैहिन दोस्तों दोस्तों वैसे तो पूरी दुनिया में पाकिस्तान ये बात बताता है सबको कि अगर कोई देश इसलाम का दोस्त है तो वो चाइना है और दोस्तों ऐसी रिपोर्ट आ गई आज कि पूरे पाकिस्तानियों का गला सूग गया दोस्तों अंतर राज्टी Human Rights Watch Commission की तरफ से एक रीसेंट आकड़ा जारी किया गया उस आकड़े ने बताया कि पिछले 5 सालों में more than 35% मस्जिद चाइना में destroy कर दिया गया चाइना में मुस्लिम आबादी को एक सीमिच छेत्रों तक रखा गया वो कहीं आ जा नहीं सकते उस छेत्र में ही रह सकते हैं और डाड़ी नहीं रख सकते बुरका नहीं पहन सकते टोपी नहीं लगा सकते अगर ऐसा करते हुए वो पाए जाते हैं तो उनको lifetime जेल में रखा जाएगा यह रूल अच्याइना में यह मैं नहीं अंतर राश्ट्री Human Rights Watch Commission बता रही है और आप लोग उसका अकड़ा भी जाके पढ़ सकते हैं पूरा डेटा पढ़ सकते हैं गूगल पर सर्च करके दोस्तों पाकिस्तानियों को जब यह रिपोर्ट पता चली न तो जैसे कोई पैंट में नहीं कर देता वैसी हालत हो गई चीमा की हालत देखो पाकिस्तान वही है ना कि जो इनको लोन देता है वो इनके लिए हमेशा अच्छा है और भारत में अगर मजजित की एक सीड़ी में दरार आ जाए ना तो पूरी दुनिया में हला मत जाता है कि भारत में इसलाम खत्रे पे आए चाइनीज हैं वो जिसे कहते हैं ना मस्जित ह खतम कर रही है important areas में दो तीन important areas में इसका नाम है mosque consolidation policy और ये basically in fact अगर देखा जाए तो this policy is against the freedom of religion, this policy is against the freedom of expression of religion and freedom of speech. दुनिया का कौन सा मुलक आपको कहता है कि आप अपनी मस्जदें जो हैं वो खतम कर दें ये चीजें जो हैं ये हैं और हम खमोश हैं, मुसल्मान खमोश हैं, मुसल्मान दुनिया खमोश हैं और किसी की सांस नहीं नहीं कर रही, ठीके थी, लेकिन मैंने काया है कि यही काम अगर कोई और मुल्क कर रहा होता अब जो चाइनीज गौवर्मेंट है वो एक जो मास्क कुनसॉलिडेटिंग मास्क के नाम से एक पॉलिसी लेकिया ही है और कहां पे कौन से सूबों में एक सूबा है गंसू बड़ा सूबा है इसी तरह एक और चुछा सूबा है उसका नाम ह निंक्सिया एन आई एन जी एक्स आई ये जो सूबा जो गंसू है ये तो मंगोलिया के साथ भी अटैच होता है ये सिंक्यांग के साथ भी अटैच होता है और जारी बाद है सिंक्यांग तिबद के साथ अटैच होता है तो चाइनीज बेसी कली ये समझते हैं कि ये जो अल यहां पे इसलाम है तो उनकी आप अगर आप इंटरनल पॉलिसी देखेंगे तो बड़े परशान होंगे क्योंकि उनको तो जारी बात है किसी चीज ने परशान ने किया वो करता है यह मुसल्मानों ने जिदर जाते हैं यह अपनी कोई ना कोई अपनी चीजें बना लेते हैं कि मुसल्मान लीडर का बोलेंगे यह पबलिक का बोलेगी इतनी हिपाक्रेसी कैसे हो सकती है ठीके जी और चाइना का जो कनून है वो क्या है मैं बता देता हूँ चाइना का कनून यह है कि आप सिर्फ वही नमाज बढ़ सकते हैं जहां पे आफिशली अप्रूव किया गया वैसे तो पाकिस्तान में भी यही है कि जो लेकिन यहां पे क्या होता है यहां पहले मस्जद बनाई जाती है देखे यहां पहले मस्जद बनाई जाती है बाद में बताया जाता है अब जारी बात हालाद बदल गए हैं पहले बताना पड़ता है माजी में ऐसे नहीं हुआ क religion's के नाम से जो policy लेके आए हैं कि जी लोगों की spiritual life है उसको state control करेगी और यह जो state का control over the religion score मजीद control कर लिया गया है तो basically जो mosque consolidation policy है यह 2018 में जो चाइना की central covenant party का जो document है उसमें आई है यह और जिसे जिसे भी state agencies हैं वो कहते हैं कि वो अपने strengthen करें जो control है construction के उपर renovation के उपर Islamic values जो हैं वो expand ना करें और जो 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 कहते हैं न कि एक complete control होना चाहिए उस सिलसले में अगर demolition भी करनी पड़ती हैं तो कर दें कोई फरक नहीं पड़ता अब यह चीजें जो है जिसे कहते हैं कि Chinese चाहते के हैं Chinese चाहते यह हैं कि वो जो Muslims हैं उनकी जो loyalty है उसको transform करें जी डिरेक्ट करें towards Covenants Party of China जो यह चीजे हैं पर्टिकलर यह जो हुई Muslim जिनें कहते हैं और उनको ताकर बताएं स्टूडेंट्स को उनको बताया जहाँ जहां वो काम करते हैं जहाँ जॉब करते हैं उनके हवाले से डेटा वगएरा कठा करें मतलब यह कि इस Islamic architecture फीचर बदले जा रहे हैं यह जो doms होते हैं मस्जदों मसाजद के उपर मैं अमेरिका भी गया हूँ मैं यॉरप भी गया हूँ मैं मेर्डलिस गया हूँ अमने पूरी दुनिया जितनी को मेरी मैंने ट्रावल किया है मैंने देखा है अमरीका के अंदर जो मुस्छमान हैं दोस्तों उन्हों ने वो अजास्त्त्त्य लिया हैं कि वो कर सकते हैं जनाब मिनार रख सकते हैं आप तो ये जाज़त ले लिए है कि अजान की जो आवाज है वो बाहर आया करेगी जो कि पाकस्तान में भी नहीं है इस तरह की जास्तान ले लिए है पहले पाकस्तान में होता था कि शहर लेवल पे जो अजान वगेरा है उसको उन्ची आवाज में स्पीक गौँव अगरा में आज भी शहर में जो अजने हैं वो जो कॉल फर प्रेयर होती है वो स्पीकर में दी जाती है अब ये चीजें कि आपको पाकिस्तान में कोई प्रोटेस्ट नजर आया कोई प्रोटेस्ट नहीं आपको याद होगा वो मारे एक वजीर याजब मुगा करते इमरान खान साब, उनसे किसी ने पूछा होना है कि पायन है, तो अनुछ पता है सिंक्यांग शूबे दे वेच मुस्लमानों के साथ जुलम हो रहा है, उनने का, मुझे तो पते हैं वहाँ ये भी होता है, मैंने तो कभी सुने ही नहीं है, वहाँ वैसे होता है, तो बाद ने का कि कुछ अर्सा बाद उन्हें का कि हम तो वजीर हमने अपना सफीर बेज जा सिंग के आंग में और वहां पर उन्हें बता है सब अच्छा है कोई प्रावलम नहीं है तो यह चीज़ तो थांकि दोस्तों वीडियो को यहां तक देखने के लिए बट कमर सिमा के ज्यादा जल छाइना में हो रहा है किउनी टोецகित की बता है पकी फेंसे की सब्सक्राव होता है किने मुसल्मान के विए कप कई सकते नहीं पढ़ सकते तो दोस्तों यह इतना है फिललों आपसे विजह लेते हैं मिलते हो रहने हैं वीडियो में आपके आर तिल देन, जय हिन, जय भारत!